Arunbhoomi के सभी दर्शकों का आज 23 जनवरी 2022 को मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूं। आज तारीख है 23 जनवरी 2022 और आज हम पराक्रम दिवस मना रहे हैं। पराक्रम दिवस जो कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस का आज 125वां सालगिरह है, या कह सकते हैं पुण्यतिथि है। उन्हें आज के दिन उनके पराक्रम, शौर्य और वीरता के लिए हम सभी याद करते हैं। आगे का कहानी में बताने से पहले आप सभी को एक रिकैप दिखाना चाहूँगा जो कि Anjaw डिस्ट्रिक्ट से है और Arunbhoomi ने जब वहाँ के डीसी तालो जिरांग जी से बात की थी कंपनसेशन मैटर को लेकर के, क्योंकि हमें रिपीटेड वहाँ से कंप्लेन आ रहा था जिसमें कि लोग हमसे कांटेक्ट कर रहे थे, हमें बता रहे थे कि एक स्ट्रेच है जो कि 0.00 टू 6.5 किलोमीटर छगला टू तफलागम करके एक रोड का स्ट्रेच है, जिसका कि पैसा डीसी साहब के अकाउंट में आ चुका है, लेकिन जो Beneficiaries है उनको इसका पैसा पिछले एक साल चार महीने से नहीं दिया जा रहा है, ये लोगों का कहना था। कंप्लेंट्स मिलने के बाद हम डीसी साहब से खुद मिलने के लिए पहुंचे और डीसी साहब ने मुख्यतः जो हमने न्यूज़ भी चलाया था, आपको शायद याद हो, ये हमने 27 नवंबर 2021 को एक न्यूज़ चलाया था। हमने जब डीसी साहब से पूछा तालो जिरांग जी से कि पेमेंट नहीं हो पाने का कारण क्या है, जबकि पैसा जो है 28 करोड़ के करीब है आपके अकाउंट में आ चुका है। डीसी साहब ने मुख्यतः दो बातें हमें गिनाई थी, उनमें से दो बातें यह है कि पहली बात यह है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो सेटिस्फाइड नहीं है बिल प्रिपरेशन को लेकर के। दूसरी बात जो डीसी साहब ने हमसे कही वो ये था कि जो रेस्पेक्टिव सीओ है, सर्कल ऑफिसर है, वो फिलहाल अपने ट्रेनिंग में गए हुए हैं और ट्रेनिंग में जाने के कारण जो सर्कल हेडक्वार्टर सर्कल है जो वो खाली है, किसी प्रकार का सर्वे अभी वो कर पाने में असमर्थ है। ये हमसे कहा गया था 27 नवंबर 2021 को। स्टेक होल्डर्स है थोड़ा परेशान लग रहे हैं, मतलब उसका कारण क्या है सर पेमेंट नहीं हो पाने का अभी तक?
आ, कुछ स्टेट गवर्नमेंट का तरफ से सेटिस्फाई नहीं है, तो स्टेट गवर्नमेंट ने ये इंस्ट्रक्शन दिया है कि वो स्टेज को K M zero zero two K M six point five को पे रीअसेसमेंट करना है। रीअसेसमेंट करके जो रियलिस्टिक है value land and other properties का निकालेगा, पेमेंट करना है। तो इसलिए गवर्नमेंट चाहता है कि स्टेट गवर्नमेंट उसको दोबारा असेसमेंट करना है, तो रीअसेसमेंट करके उसका पेमेंट को पेमेंट किया जाना है। जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का स्टेट क्लियर है, हम लोग पेमेंट नहीं, कोई किसी को पेमेंट नहीं देगा बोल के ऐसे नहीं है, हम लोग पेमेंट देगा, पेमेंट रिलीज करेगा तो आफ्टर रीअसेसमेंट, वो ऑफिसर लोग अभी ट्रेनिंग में है, एक दो दिन में उन लोग वापस आ जाएगा। वापस आने का बाद हम असेसमेंट, रीअसेसमेंट बोर्ड बैठाएगा और उसको अच्छा से फिर रीअसेसमेंट करने देगा। उसमें बेस करके जो कंपेंसेशन पेमेंट है उसको हम लोग रिलीज करेगा।
आज है 23 जनवरी 2022। कितना लंबा एक समय बीत गया आप सभी जानते हैं, लेकिन आज तक भी हमें कई सारे कंप्लेंट्स मिल रहे हैं छागला से, और ख़ास करके इसी स्ट्रेच को लेकर के जो मैंने आपसे अभी कहा है 0.00 टू 6.5 छागला टू रोचम। अब इस स्ट्रेच के बारे में मैं थोड़ा सा बताता हूँ, ये इसके बारे में बात करना क्यों ज़रूरी है। दोस्तों, आप सभी को पता है कि अंजाव डिस्ट्रिक्ट जो है वो चाइना के एकदम करीब है, और जब हम बात करते हैं छागला की तो छागला तो और भी करीब है कह सकते हैं। आए दिन हमें खबर मिलती है कि किस प्रकार जो छागला की आर्मी है, जो पीएलए है, वो किस प्रकार से जंगल के रास्ते से हमारे भारत में एंटर हो जाता है। अब मैं वापस आता हूँ डीसी साहब के बयान पर, जिसमें उन्होंने कहा था कि स्टेट गवर्नमेंट सेटिस्फाइड नहीं है। तो मेरा सवाल अभी डीसी साहब से यही रहेगा, जिला प्रशासन अंजाव डिस्ट्रिक्ट से यही रहेगा कि अगर स्टेट गवर्नमेंट बिल भेजने के बाद में सेटिस्फाइड नहीं है, वो कह रही है कि रीसर्वे कराओ, तो रीसर्वे करवाने में इतना समय क्यों लग रहा है? अगर आप कहते हैं कि आपके डिस्ट्रिक्ट में सर्कल्स में सर्कल ऑफिसर्स नहीं है, वो अपना ट्रेनिंग पे गए हैं, आपने पिछली बार इंटरव्यू में हमसे कहा था कि 4 या 5 दिनों के अंदर सीओ आ जाएंगे, उसके बाद एक board constitute करके रीसर्वे का एक बोर्ड बना दिया जाएगा, जिसमें कि उसके बाद ज़्यादा देर नहीं करते हुए लोगों को उनका कंपनसेशन दे दिया जाएगा। जबकि आज 23 जनवरी है, आज तक भी मामला वहीं का वहीं अटका है और कंपनसेशन का जो पैसा है वो डीसी साहब के official account में ही ठहरा हुआ है। मैं आपको और एक बात की ओर मैं आपका ध्यान ले जाना चाहूँगा, वो अनिनी से जुड़ा है, जो कि दिबांग वैली डिस्ट्रिक्ट है। दर्शकों, आप सभी ने देखा होगा कि किस प्रकार जो आईएमसू है, All Idu Mishmi Students Union और project affected families, DSU, सारे लोग जो है रास्ते पर उतर चुके हैं हमारे स्टेट गवर्नमेंट के खिलाफ, हमारे राज्य सरकार के खिलाफ, क्योंकि उन्हें उनका बाकायदा जो पैसा है, जो कंपनसेशन है, वो नहीं मिल रहा है। जबकि डीसी साहब ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने खुद ये बात को माना है कि 640 करोड़ रुपए डीसी साहब के अकाउंट में आ चुके हैं। तो लोगों का यही कहना है कि पैसा जब आ चुका है तो इसे दिया जाने में इतना समय क्यों लग रहा है? और इसी बात के चलते नाखुश होकर के जो नौजवान है, यूथ्स है, प्रोजेक्ट अफेक्टेड फैमिलीज है, वो सड़कों पर उतर चुके हैं और हमें बहुत ही मुश्किलों का सामना करते हुए इतनी ठंड में वो वीडियो वगैरह, फुटेज वगैरह भेज रहे हैं ताकि हम ये आपके सामने खबर जो है आपके सामने रख सकें। सवाल ये बेशक बनता है कि एक बार पैसा जब आ जाता है, आ जाने के बाद में ऑफिशियल डीसी के अकाउंट में पैसा आ जाने के बाद समय रहते कंपनसेशन को क्यों लोगों को नहीं दे दिया जाता? फिर से अगर बात करूं अनिनी की, तो वहां पे लोगों को उनका अकाउंट नंबर, आधार कार्ड सब कुछ मांग करके वो लोगों ने डिपॉजिट भी कर दिया है। फिर भी आप सोच के देखिए कि पैसा होने के बावजूद भी उनको पैसा कंपनसेशन नहीं दे रहे हैं। Anjaw में भी ऐसा ही चल रहा है। हमें मिली जानकारी के मुताबिक एक साल से 1.5 साल का समय बीत चुका है। 26 से 28 करोड़ का पेमेंट है जो कि official account में आया हुआ है डीसी साहब का, लेकिन पैसा को अकाउंट में रख दिया गया है, पैसा को दिया नहीं जा रहा है। डीसी साहब बार बार एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि re-survey किया जाएगा। अब लोगों का दुख सुनिए, जो Beneficiaries हैं जिनको कि Compensation मिलना है, उन्होंने हमसे कहा है कि डीपीआर के मुताबिक 24 मीटर का रोड काटना चाहिए था, जबकि काटा गया है 30 मीटर के करीब। और छगला जो है वो आप में से बहुत लोग जानते होंगे कि इलायची प्रोडक्शन को लेकर के बहुत आगे है। इलायची जो है वहाँ बहुत ज़्यादा उगता है, लोग पूरी तरह से इलायची बिक्री पर ही निर्भर करते हैं, अपना जो जीवन यापन करते हैं वो इलायची से ही करते हैं। उनका कंप्लेंट ये है कि इलायची पूरी तरह से नष्ट हो जाने के कारण अभी अगर re-survey होता भी है तो वो डिस्ट्रिक्ट जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनको वो क्या दिखाएंगे? सवाल जायज़ लगता है, क्योंकि अगर सर्वे को समय रहते, चलिए एक बार स्टेट गवर्नमेंट हो सकता है सेटिस्फाई नहीं हुआ, दूसरी बार नहीं हुआ, लेकिन इस केस में हम देखते हैं कि चार बार जो है सर्वे चल रहा है, इस बार शायद ये पांचवी बार होगा। तो किसान जो है, जो इलायची कार्डमम ग्रोअर्स है, जो इलायची के ऊपर पूरा डिपेंड करते हैं, वो एक बार रोड कटिंग हो जाने के बाद कहाँ से उस इलायची को ला करके दिखाएंगे? अभी अगर आप कुछ फोटोज आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, जो हमें छगला के ही लोगों ने भेजा है, उनका साफ तौर पर यही सवाल है कि सर्वे अगर होता तो पहले होता, अभी इतने दिनों के बाद, इतने सालों के बाद अगर सर्वे किया जाएगा तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन Anjaw डिस्ट्रिक्ट को वो क्या दिखाएंगे? छगला और अनिनी दोनों ही डिस्ट्रिक्ट्स, दोनों ही ज़िले बहुत दूर दूर है, लेकिन समस्या एक सी है। अनिनी के लोग भी पूछ रहे हैं, कह रहे हैं कि हमने 4 सालों तक राज्य सरकार की बातों में विश्वास किया, हम उनकी एश्योरेंसेस को मानते गए, लेकिन आज तक भी पेमेंट नहीं हुआ, जबकि 640 करोड़ का जो पैकेज है वो Compensation डीसी साहब के अकाउंट में आ चुका है। छगला की बात करें तो भी बात एक सी है।
28 करोड़ के करीबन पेमेंट जो है डीसी साहब के वहाँ आ चुका है। लोग अब ये सोचने लगे हैं कि कहीं डीसी साहब जो है किसी पॉलिटिकल दबाव में आकर के पेमेंट को रोक तो नहीं रहे। और जिला प्रशासन अंजाव की तरफ से भी हम किसी प्रकार का सर्वे के प्रति या किसी प्रकार का एक ओपन हम स्टेटमेंट नहीं देख रहे, ऑफिशियल स्टेटमेंट हम नहीं देख रहे हैं जिसमें कि लोगों को कहा जाए कि आपको इतनी तारीख तक पैसा मिल जाएगा। आखिर में जाने से पहले मैं आप सभी के सामने एक सवाल रखता हूं कि कब तक हमें अपने ही पैसों के लिए स्ट्राइक करते रहना पड़ेगा, घर से निकल के अपने अपने कामों को छोड़ करके अपना आवाज़ को सरकार तक पहुंचाते रहेंगे। तो ये था हमारा एक छोटा सा रिपोर्ट Arunbhoomi स्टूडियो से मैं अनिर्बन दास गुप्ता। आप हमारे प्रदेश और प्रांत की अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के और जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। जय हिंद, जय अरुणाचल।